जय हिंद फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल vidhyutabhiyantriki में। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है manometer. Manometer क्या है, कितने टाइप का होता है, इसका कंस्ट्रक्शन और इसकी वर्किंग के बारे में आज हम समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए हुए आज के टॉपिक को। फ्रेंड्स, manometer एक ऐसा मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है जिसका यूज अननोन प्रेशर को मेजर करने के लिए किया जाता है। यह unknown pressure differential pressure create करके प्रेशर को मेजर करता है। ये कैसे वर्क करता है ये आगे हम वीडियो में देखेंगे। अभी हम बात करते हैं कि manometer कितने टाइप का है। तो फ्रेंड्स, बेसिकली manometer तीन टाइप का होता है। First one is U shaped manometer, second one is incline type manometer and third one is well type manometer. इस वीडियो में हम यू शेप्ड manometer की बात करेंगे। सबसे पहले हम इसके कंस्ट्रक्शन की बात कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आप इस इमेज में देख सकते हैं कि manometer किस तरीके का दिखाई देता है। ये एक ग्लास की यू शेप्ड में बनी हुई ट्यूब होती है। ये यू शेप की ग्लास ट्यूब है जिसके अंदर एक लिक्विड फिलअप किया हुआ है। ये लिक्विड की भी प्रॉपर्टीज हमें पता होनी चाहिए, उसी बेस पे हम इस लिक्विड का सिलेक्शन करते हैं। फ्रेंड्स, इस लिक्विड की प्रॉपर्टी ये होनी चाहिए कि इसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो हाई होना चाहिए, मेल्टिंग पॉइंट लो होना चाहिए और फ्रीज सॉरी मेल्टिंग पॉइंट इसका भी हाई होना चाहिए और जो फ्रीजिंग पॉइंट है वो इसका लो होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये जो यू शेप manometer है इसका लिक्विड आपका दो टाइप का होता है, एक आपका वाटर होता है, दूसरा आपका मरकरी होता है, जिसका की स्पेसिफिक ग्रेविटी नॉर्मल टेम्परेचर पर कांस्टेंट रहती है। यहां पर जब हमें लो प्रेशर को मेजर करना होता है तो हम वाटर का यूज करते हैं एज ए लिक्विड, और जब हमें हाई प्रेशर को मेजर करना होता है तो एज ए लिक्विड हम मरकरी का यूज करते हैं। यहां पर इस यू शेप्ड की ट्यूब में एक स्केल को प्रिंट किया होता है जो कि एम एम में, सेंटीमीटर में और इंच में हो सकता है। आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि अगर प्रेशर को मेजर करना है तो ये तो पास्कल में इसकी प्रिंटिंग होनी चाहिए, इसकी यूनिट जो है वो रीडिंग हमें पास्कल में मिलनी चाहिए। पर फ्रेंड्स, इसमें हम इसकी रीडिंग एम एम में, सेंटीमीटर में या इंच में लेते हैं। बाद में हमारे पास एक टेबल होती है जिसके थ्रू हम इसको पास्कल में कन्वर्ट कर लेते हैं और स्टैंडर्ड यूनिट में हमें पास्कल में इसका प्रेशर को मेजर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको इसका manometer क्या होता है, इसका कंस्ट्रक्शन क्या होता है, ये समझ में आ गया होगा। अब हम देखेंगे या और समझेंगे कि इसकी वर्किंग कैसे होती है। तो सबसे पहले आप इस इमेज को देख लीजिए वर्किंग को समझने के लिए। फ्रेंड्स, आप इस इमेज में देख पा रहे होंगे कि इस ग्लास ट्यूब की दोनों कॉलम्स पर नॉर्मल एटमॉस्फेरिक प्रेशर अप्लाई किया हुआ है। इस टाइम दोनों कॉलम में लिक्विड की हाइट एक पॉइंट पर इक्वल है। फ्रेंड्स, ये पॉइंट रेफरेंस पॉइंट है और इसी रेफरेंस पॉइंट को यूज करके अननोन प्रेशर को मेजर किया जाएगा।
फ्रेंड्स, अगर इस ट्यूब की एक कॉलम पर unknown pressure P two apply किया जाए तो लिक्विड की हाइट में जो डिफरेंस आएगा उसे हम इस इक्वेशन से सोल्व कर सकते हैं, जो कि है delta P is equal to P two minus P one is equal to rho G H. यहां पर रो जी एच कहां से आया इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। फ्रेंड्स, यहां पे डेल्टा पी आपका डिफरेंशियल प्रेशर है, पी टू अननोन प्रेशर है और पी वन आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर है। यहां पर रो आपकी फ्लूइड की डेंसिटी है, जी ग्रेविटेशनल फोर्स है जो कि हमें पहले से पता होता है, और एच आपके लिक्विड हेड की हाइट में जो डिफरेंस है, दोनों लेग्स की जो लिक्विड का हेड है उनकी हाइट में जो डिफरेंस है वो वैल्यू है। आप इस इमेज में देखिए कि यहां पर आपको रेड डॉट में मैंने ट्रांसमिटिंग फ्लूइड को शो किया हुआ है। फ्रेंड्स, ये ट्रांसमिटिंग फ्लूइड क्या है? ये ट्रांसमिटिंग फ्लूइड आपका वो फ्लूइड है जो कि आपका दूसरे इस यू शेप की दूसरी साइड वाले कॉलम में शिफ्ट होने वाला है। ये यहाँ पे अभी एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, यहाँ पे मैंने आपको सिर्फ शो कर किया है कि ये रेड डॉट से इतना फ्लूइड आपका शिफ्ट हो जाएगा दूसरी साइड में, तो ये ट्रांसमिटिंग फ्लूइड होगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे P to की value rho F H G है। रो एफ आपका ट्रांसमिटिंग फ्लूइड की डेंसिटी है जो कि किसी स्पेसिफिक टेम्परेचर पे होगी, यानी कि नॉर्मल टेम्परेचर पे आपकी ये डेंसिटी होगी। यहां पे P one is equal to rho M H G है, यानी कि ये वो जो प्रेशर लगा हुआ है एटमॉस्फेरिक प्रेशर, यहां पे इसकी value rho M H G दी गई है। रो एम आपका मैनोमेट्रिक फ्लूइड डेंसिटी है। मैनोमेट्रिक फ्लूइड डेंसिटी का मतलब वो डेंसिटी जितने की आपकी पहले वाली कॉलम पे जितना फ्लूइड आपका रह गया है वो आपका मैनोमेट्रिक फ्लूइड डेंसिटी है। तो फ्रेंड्स, ये अगेंस्ट the gravitational force जाके ये प्रेशर जब लगता है तो एक डिफरेंशियल प्रेशर क्रिएट होता है और हम हमें ग्रेविटेशनल फोर्स की वैल्यू पता है, हाइट हमें मालूम पड़ ही जाएगी और स्केल से हम उसको कैलिब्रेट कर लेंगे, और जो डेंसिटी है वो हमें कि कौन सा मटेरियल यूज किया है, मतलब कौन सा फ्लूइड मटेरियल यूज किया है, यानी वाटर यूज किया है या फिर आपका मरकरी यूज किया है एज ए लिक्विड मेजर करने के लिए, तो वो भी हमें पता होगी। स्पेसिफिक ग्रेविटी और इसकी डेंसिटी हमें मरकरी की और आपके वाटर की पता होती है, तो हम उससे इस इक्वेशन में उसको फिल करके अननोन प्रेशर को मेजर कर सकते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो से manometer का construction और वर्किंग समझ में आई होगी। अगर आपको फिर भी कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है या डाउट है आपको manometer से रिलेटेड, तो कमेंट सेक्शन पे आप जरूर मुझे पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर आपको डेफिनेटली दूंगा। अगर आपको वीडियो से कुछ समझ में आया है तो इसे लाइक कर दीजिए, अगर आपको नहीं समझ में आया तो आप कमेंट सेक्शन पे मुझे बता सकते हैं। Thanks for watching and stay tuned with Vidyut Abhiyantriki.